देश के सबसे कठिन और सबसे प्रतिष्ठित परीक्षा यूपीएससी पास कर जब देश भर से चयनित हुए चंद अभ्यर्थी मसूरी स्थित लबासना में ट्रेनिंग के लिए उस कैंपस तक पहुंच पाने का सौभाग्य प्राप्त करते हैं, तो द्वार पर ही एक पत्थर पर बड़े अक्षरों में एक उक्ति उकेरा नजर आता है, शीलम परम भूषणम, यानी शील ही सबसे बड़ा भूषण है। अर्थात मनुष्य का स्वभाव, उसका चरित्र, आचरण, चाल चलन, उसका अच्छा एवं उत्तम व्यवहार ही उसके गहने हैं। किसके? प्रशासनिक अधिकारियों के, मसलन आईएएस आईपीएस के। पर जिस प्रतिष्ठान की स्थापना कभी तत्कालीन केंद्रीय गृह मंत्री पंडित गोविंद बल्लभ पंत ने की और भारत रत्न लाल बहादुर शास्त्री के सम्मान में जिस आईएएस आईपीएस के ट्रेनिंग सेंटर का नाम लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासनिक एकेडमी रखा गया, आज वही आईएएस आईपीएस को ट्रेनिंग देने वाली अकादमी का सभागार देवघर के डीसी मंजूनाथ भजंत्री से मायूस हो रहा होगा। इतनी भूमिकाएं बस इसलिए बांध रहा हूं क्योंकि एक आईएएस अधिकारी यानी बाबू मंत्रीनाथ भजंत्री, जो देवघर के उपायुक्त यानी डीसी हैं, यानी उस जिले के सर्वे सर्वा हैं, उनका राजनीतिक तथाकथित धागा खोलना है। बहरहाल हमारा नाम है आकाश और स्वागत करते हैं हम आपका news11 Bharat के हमारे Facebook पन्ने पर। Jharkhand में फागुन का रंग अब फीका हो चला था, पर चैत माह की उमस भरी गर्मी में राजनीति के रंग गहराने लगे थे। उन्हीं दिनों Jharkhand में मधुपुर उपचुनाव की घोषणा हुई। विभिन्न राजनीतिक खेमे से कार्यकर्ता बहाल किए गए। तब तक मधुपुर की जनता भी भलीभांति भांप चुकी थी कि अब नेताओं के पैसा लुटावन कार्यक्रम से वे भी कुछ दिनों के वास्ते ही सही निहाल हो जाएंगे। बेहाल जनता के निहाल हो जाने की कहानी ने नया मोड़ तब लिया जब मधुपुर विधानसभा क्षेत्र में बीजेपी के फायरब्रांड नेता और गोड्डा से सांसद निशिकांत दुबे की भौकाल भरी एंट्री हुई। जेएमएम ने भी भौचक कैंपेनिंग की। जेएमएम ने हफीजुल हसन को मैदान में उतारकर अपना ताव पुख्ता किया। बीजेपी ने भी अपने कर्मठ उम्मीदवार नेता गंगा नारायण सिंह को आगे कर अपना किस्मत का फैसला जनता के हाथों छोड़ा। अब 17 अप्रैल को चुनाव का दिन मुकर्रर किया गया। चुनाव शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न हुए, नतीजे 2 मई को आए और मधुपुर विधानसभा के उपचुनाव में जीत कर आए भविष्य में hemant soren मंत्रिमंडल में अपनी जगह बनाने वाले हफीजुल हसन साहब। सब कुछ संपन्न तो हुए, पर अभी कहानी के मुख्य किरदार की स्क्रीन प्ले थोड़ी बाकी रह गई है। अब उसे भी बतला ही देता हूं। मधुपुर विधानसभा उपचुनाव के दौरान ही गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे ने देवघर डीसी मंजूनाथ भजंत्री को लेकर Twitter पर ट्वीट्स कर दिया था।
उन्होंने लिखा था कि डीसी मंजूनाथ भजंत्री एक जेएमएम कार्यकर्ता के तौर पर मधुपुर उपचुनाव में काम कर रहे हैं, उन्हें जेएमएम में शामिल हो जाना चाहिए। ये बात खुद निशिकांत दुबे ने कही। अब जब किसी जिले के सर्वे सर्वा को कोई नेता Twitter पर इस तरह से घेर कर आरोप प्रत्यारोप के कबड्डी में दौड़ा दे तो अपमान थोड़ा गहरा चोट कर ही जाता है। देखिए, सात खून माफ हो सकता है, पर भला इतना बड़ा अपमान, वो भी भला एक जिले के डीसी का, कैसे माफ होता। बहरहाल डीसी मंजूनाथ भजंत्री हरकत में आए, वो भी एक दो महीने बाद नहीं, करीब छह महीने बाद डीसी ने अपने जिले के कुल पांच थाने में सांसद निशिकांत दुबे के खिलाफ पांच प्राथमिकी यानी एफआईआर दर्ज करा दी। अपने डॉक्टरेट डिग्री को लेकर कभी चर्चा में रहे सांसद निशिकांत दुबे एफआईआर से सकपकाए तो सीधा चुनाव आयोग का दरवाजा ही खटखटाए। चुनाव आयोग ने तुरंत यानी त्वरित कार्रवाई करते हुए राज्य के मुख्य सचिव को पत्र लिखकर साफ-साफ कह दिया कि श्री भजंत्री को चुनाव के समय बिना चुनाव आयोग के अनुमति के जिला निर्वाचन पदाधिकारी या उपायुक्त न बनाए जाए। साथ ही डीसी को हटाने तक की बात चुनाव आयोग ने कह दी। अब अहम सवाल यह है कि आखिर अधिकारी भी क्या करें, विपक्ष की सुने कि सत्ताधारी नेताओं की। वैसे बैलेंसिंग का लॉ साइंस में ही काम आता है, राजनीति दांवपेच में नहीं। बाकी दुश्मनी जमकर करें, लेकिन ये गुंजाइश रहे जब कभी हम दोस्त हो जाएं तो शर्मिंदा ना हो, जब कभी ये हम दोस्त हो जाएं तो शर्मिंदा ना हो। शुक्रिया।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें BELL ICON. News 11 Bharat, सच है तो दिखेगा।